Hello and welcome to TV KA PATAKA. Well दोस्तों, आपको बता दें कि 24 दिसंबर को tunisha sharma death mystery को सुलझाने के लिए मंगलवार को अब फॉरेंसिक टीम उस सेट पर पहुंची जहां tunisha sharma का शव पाया गया था। टीम को फांसी के फंदे पर खून के निशान और बहुत कुछ मिला है। जी हाँ दोस्तों, खबर सामने है कि अभी तक इस बात को साफ नहीं किया गया कि जिस तरह से Sheezan Mohammed Khan ने अपना स्टेटमेंट दिया है कि श्रद्धा वॉलकर केस को देखते हुए उन्होंने ब्रेकअप करना सही समझा था अपनी र्यूमर्ड गर्लफ्रेंड tunisha sharma के साथ, तो वहीं दूसरी तरफ तुनिशा की मौत को उनकी मां एक प्रोवोक्ड सुसाइड बता रही हैं, जिसका मतलब होता है कि उन्हें अपनी जान देने पर उकसाया गया था, जिसके पूरे के पूरे गुनहगार हैं यहाँ पे Sheezan Mohammed Khan. वेल दोस्तों, आपको बता दें कि ये मामला बहुत ही ज़्यादा पेचीदा होता जा रहा है और इस वक्त पुलिस जो है काफ़ी ज़्यादा हरकत में है और पूरे तरीके से मामले की जांच को सही तरीके से किया जा रहा है ताकि इस बात को, इस मिस्ट्री को सॉल्व किया जा सके कि तुनिशा की डेथ एक सुसाइड थी या फिर एक मर्डर। वेल, आपको बता दें कि इस केस में हर दिन एक नए खुलासे हो रहे हैं और हाल ही में एक और बड़ा खुलासा हुआ है जहां पे आपको बता दें कि आरोपी माने गए Sheezan Khan को 28 दिसंबर तक पुलिस कस्टडी में रखा गया। वहीं मंगलवार को पुलिस ने तुनिशा का ब्लड सैंपल, कपड़े और ज्वेलरी जांच के लिए भेजे। क्लीना लैब से महाराष्ट्र के पालघर स्थित उस जगह पर पहुंची जहां एक्ट्रेस का शव बरामद किया गया था। पुलिस ने फांसी के फंदे से खून के निशान लिए और तुनिशा के कान के झुमके बरामद किए। पुलिस ने फांसी के फंदे से खून के निशान तो लिए ही थे, लेकिन इसकी बड़ी वजह बताई जा रही है कि इन सभी चीज़ों के साथ साथ Sheezan ने उस दिन जो कपड़े पहने थे और जो फ़ोन इस्तेमाल कर रहे थे उसे भी हिरासत में ले लिया गया है। वेल, दोस्तों, जिन कपड़ों में तुनिशा का शव बरामद किया गया था वही कपड़े उठाकर जांच पड़ताल के लिए पुलिस लेकर गई है। वेल, इसी के साथ साथ आपको बता दें कि उस वक्त वहां पे मौजूद इस मामले में कुल 16 लोगों के स्टेटमेंट भी रिकॉर्ड किए गए हैं जो हादसे के वक्त सेट पर मौजूद थे। वेल, दोस्तों, यहाँ पे Sheezan ने तो ये कह दिया है कि उन्होंने श्रद्धा वॉलकर केस से सबक लेते हुए अपना और तुनिशा का रिश्ता ख़त्म कर लिया था, लेकिन तुनिशा इस झटके को बर्दाश्त नहीं कर पाई, जिस वजह से उन्होंने खुद ही अपनी जान देने का फैसला किया। लेकिन दोस्तों, असलियत क्या है ये फोरेंसिक टीम जो अचानक से आई वही बताएगी। आप क्या कहेंगे हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूल।